उत्तर प्रदेश में शिक्षक भर्ती की तैयारी करने वाले सभी अभ्यर्थियों का स्वागत करता है the master, आपका अपना यूट्यूब चैनल। तो भैया, उत्तर प्रदेश में वह होने वाला है जो पिछले सत्तर सालों में नहीं हुआ है, यानी कि उत्तर प्रदेश में शिक्षक भर्ती से संबंधित एक बहुत ही महत्वपूर्ण अपडेट है। और अपडेट ये है कि यदि आप शिक्षक भर्ती की तैयारी करते हैं, चाहे आप आप प्रा, प्राथमिक शिक्षक भर्ती की तैयारी करें, चाहे आप जूनियर शिक्षक भर्ती की तैयारी करें, चाहे एलटी ग्रेड की तैयारी करते हो, चाहे TGT PGT की तैयारी करते हो, और चाहे आप डिग्री कॉलेज में प्रोफेसर बनने की तैयारी करते हो, किसी भी प्रकार की यदि आप शिक्षक भर्ती की तैयारी करते हैं तो आपके लिए बहुत बड़ी खबर है। बहुत बड़ी खबर ये है कि जितनी भी शिक्षक भर्तियाँ होती हैं सबको मिलाकर एक आयोग बनाया जा रहा है, वही आयोग आपकी सारी परीक्षाओं को कराएगा। ठीक है, चलिए इस खबर को हम लोग डिटेल में पढ़ते हैं कि क्या होने वाला है उत्तर प्रदेश में, जो अब तक नहीं हुआ वह अब होने वाला है, और ये कौन सी खबर है इसको हम डिटेल में देखते हैं। जैसा कि आप यहाँ पर सामने देख रहे हैं कि यूपी में शिक्षक भर्ती के लिए सीएम योगी ने दिया एकीकृत, यानी एक ही, एकीकृत मतलब एक ही आयोग बनाने का निर्देश दिया है। और नया आयोग जो होगा यही आपका UPTET की परीक्षा कराएगा, SuperTET की परीक्षा कराएगा, जितनी भी परीक्षाएं होती हैं सब यही नया आयोग कराएगा। चलिए इस खबर को आगे देखते हैं। मंगलवार को यह घोषणा हुई है, यानी आज की तारीख में यह घोषणा किया गया है। इसमें एकीकृत यानी एक आयोग बनाया जाएगा। उस आयोग का क्या नाम होगा? उत्तर प्रदेश शिक्षा सेवा चयन आयोग, ये हमारे आयोग का नाम होगा। अब इसमें कितने सारे आयोग हैं, जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं कि यहाँ पर आप अभी नीचे देखिएगा, अभी आप किसकी तैयारी करते हैं? UPTET की तैयारी करते हैं, SuperTET की तैयारी करते हैं, जूनियर शिक्षक भर्ती की तैयारी करते हैं, तो वो सब किस में आता है? बेसिक में आता है। अगर आप माध्यमिक में जाएं तो एलटी ग्रेड जो भर्ती होती है उसकी आप तैयारी करते हैं, TGT PGT की तैयारी करते हैं, तो ये सारे माध्यमिक में जाते हैं। उच्च में जाते हैं तो डिग्री कॉलेज में जो प्रोफेसर होते हैं वो लोग तैयारी करते हैं। तकनीकी अगर शिक्षा में जाएँ तो पॉलिटेक्निक में जो टीचर होते हैं, आईटीआई के जो टीचर होते हैं, बीटेक कॉलेज में हो जो होता है वहाँ के जो टीचर होते हैं, तो वो सब तकनीकी शिक्षा में आते हैं। तो यानी शिक्षक आप यहाँ से यहाँ तक टीचर बन सकते हैं और इनके लिए सब अलग-अलग आयोग है। जैसा कि आपको पता है कि जो माध्यमिक वाला आयोग है वो आपका लोक सेवा आयोग भी तैयारी कराता है और माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड है वो भी तैयारी कराता है। तो ढेर सारे जो आयोग बना रखे हैं शिक्षक भर्ती से संबंधित, सबको मिलाकर एक आयोग बनाया जाएगा। इन सब का काम था अपने अपने मानकों के अनुसार टीचरों का चयन करना। तो यहाँ पर देखते हैं, आगे बढ़ते हैं। जो आपका बेसिक होता है, यानी कि बेसिक को हम लोग परीक्षा नियामक प्राधिकारी महोदय जो कि प्रयागराज में हैं, इनके ऊपर बहुत सारे धांधली के आरोप भी लगे हैं। UPTET और SuperTET की जो परीक्षाएं होती हैं वो यही परीक्षा नियामक प्राधिकारी महोदय ही कराते हैं। ठीक है, माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड जो होता है वो आपका भर्तियां कराता है, इंटर कॉलेज की भर्तियां कराता है। उच्चतर सेवा चयन आयोग जो होता है ये आपके डिग्री कॉलेज की भर्तियां कराता है। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग जो होते हैं ये डिग्री कॉलेज में जो प्रोफेसर होते हैं अथवा जो आपके जीआईसी कॉलेज में होते हैं वहाँ पर इंटर कॉलेज की भर्तियां ये लोग कराते हैं। तो इतने सारे आयोग को शिक्षक भर्ती कराना होता है। इनमें क्या होता है, व्यवस्था बहुत, इनको एकीकृत करके एक नई व्यवस्था बनाई जा रही है, यानी कि इनको अब एक ही विभाग में मर्ज कर दिया जाएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। ये इसमें आ, हमारी पूरी कहानी है। इस विभाग का नाम है उत्तर प्रदेश शिक्षा सेवा चयन आयोग। इस विभाग का नाम होगा। ये पूरा काम करेगा, आपका पूरा परीक्षा कराएगा, शिक्षकों का चयन करेगा, शिक्षकों को चयन करके उन्हें अपने अपने विद्यालय भेज देगा। तो अब तक जो काम आपका पीएनपी करता था अब वो नया आयोग करेगा। अब तक जो आपका काम माध्यमिक शिक्षा चयन आयोग करता था वो ये नया आयोग अब करेगा। तो पूरी बात आप डिटेल में समझ गए। हाँ, यहाँ पर आप समझ सकते हैं कि ये काम कैसे होगा। जैसा कि आपको पता होना चाहिए कि लगभग सात आठ साल पहले भी उत्तर प्रदेश में सारे विभागों को मिलाकर एक नया आयोग बनाया गया था जिसका नाम है उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग। इसका क्या काम होता था, उत्तर प्रदेश में जो ग्रुप सी की भर्तियां होती हैं या ग्रुप डी की भर्तियां होती हैं उनके चयन करना, उनमें योग्य जो है अभ्यर्थियों का चयन करना। तो ये आपके जो लेखपाल की भर्ती होती है, बीडीओ की भर्ती होती है, अनुदेशक की भर्ती होती है, उसके बाद आपका स्टेनोग्राफर की भर्ती होती है, असिस्टेंट की भर्ती होती है, फिर जो आपका ट्यूबवेल ऑपरेटर होते हैं, ये दुनिया भर की जितनी भी भर्तियां होती हैं वो सब उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग, जिसको हम लोग यूपी S UPSSC के नाम से जानते हैं, वह करता है। उसी प्रकार शिक्षकों के लिए एक नया आयोग बनाया जा रहा है, यानी कि आप ये कह सकते हैं कि बहुत सारी चीज़ें बदलने वाली हैं। ठीक है, यहाँ पर हम ये, हाँ, ये क्या होगा भाई, स्वायत्तशासी संस्था होगी, यानी कि इसमें किसी का हस्तक्षेप नहीं होगा, ये अपने मन से काम करेगी। और इसमें बहुत सारी चीज़ें लिखी गई हैं, लेकिन ज़्यादा पढ़ने की हमें आवश्यकता नहीं है। यही क्या करेगी, यही चयन परीक्षा कराएगी, यानी जो परीक्षा होगी वही कराएगी, साक्षात्कार भी लेगी। अब यहाँ पर बहुत सारे लोग कंफ्यूज होंगे कि भैया यूपी टेट में या SuperTET में इंटरव्यू तो होता नहीं है। तो जो इंटरव्यू वाला क्वेश्चन है ये आपके इंटर कॉलेज या उच्च जो डिग्री कॉलेज होते हैं उनके लिए है, प्राइमरी में इंटरव्यू नहीं होता है। ठीक है, तो ये सारे काम यही आयोग करेगी और इनमें अध्यक्ष होंगे, सदस्य होंगे, ये सारी चीज़ें होंगी। ये तो हर आयोग में होता ही है, इनसे कोई मतलब नहीं है। ये पूरी चीज़ें यहाँ लिखी गई हैं, इसको ज़्यादा पढ़ने की जरूरत नहीं है। यहाँ पर हम आखिरी वाला पॉइंट पढ़ सकते हैं। हमारे सबसे इम्पोर्टेंट है प्राथमिक शिक्षक भर्ती और उच्च प्राथमिक स्तर पर जो शिक्षक भर्ती होती है, यानी शिक्षक पात्रता परीक्षा होती है, जिसको हम लोग साधारण शब्दों में यूपी टेट के नाम से जानते हैं, उसका आयोजन भी यही आयोग करेगा। और जो टीटी आपका समय समय पर होना चाहिए, इस बात को सुनिश्चित भी यही आयोग करेगा। यानी कि जैसे कि आप केंद्र में देखते होंगे सी टेट का जो पेपर होता है एक निश्चित समय पर होता है। अभी कोरोना के कारण लगभग दो साल से पेपर नहीं हो पाया था, लेकिन जो सी टेट का पेपर होता है फिक्स उसका शेड्यूल होता है, उसका नोटिफिकेशन जुलाई में आ जाता है, जनवरी में पेपर हो जाता है, फिक्स समय पर पेपर होता है। उसी प्रकार टेट के लिए भी एक व्यवस्था की जाएगी तो कि आपका जो पेपर हो वो एक फिक्स समय पर हो। तो अभी जब इसकी डिटेल आएगी तो हमें सारी चीज़ें क्लियर होंगी कि यह जो आयोग है किस प्रकार से काम करेगा। ठीक है, तो जैसे कि आप सभी लोग जानते हैं कि जैसे मान लीजिए आपका असिस्टेंट की भर्ती होती है, यूपी ट्रिपल एस सी में असिस्टेंट की भर्ती होती है, तो उसमें आपका एक पेपर होता है। कितना भैया? एक पेपर आपका एक होता है, ठीक है। और वो पेपर के आधार पर बहुत सारे विभाग जो है चुनने होते हैं। तो उस पेपर में मान लीजिए सौ नंबरों का आपका पेपर होता है, तो किसी के अस्सी नंबर है, किसी के अठहत्तर नंबर है, किसी के पचहत्तर नंबर है, इस प्रकार सबके अलग अलग नंबर होते हैं। तो जब जूनियर असिस्टेंट में विभाग का चयन किया जाता है तो जिसके ज़्यादा नंबर होते हैं वो अच्छे विभाग का चयन करता है, जिसके कम नंबर होते हैं वो कम अच्छे विभाग का चयन करता है। तो अभी तो हमें ये उम्मीद है कि हमारा जो SuperTET का पेपर होता है ये अलग, जो SuperTET का पेपर होता है ये बिल्कुल अलग रहेगा। आपका जो TGT और पीजीटी होता है यह बिल्कुल अलग रहेगा। अभी तो हमारा यही मानना है। लेकिन दूसरी संभावना ये भी हो सकती है कि जैसा जूनियर असिस्टेंट में किया जाता है कि पेपर तो भैया एक ही होता है, पेपर तो एक ही होता है, लेकिन जिसके ज़्यादा नंबर होते हैं उसको अच्छा विभाग मिलता है, जिसके कम नंबर होते हैं उसे कम अच्छा विभाग मिलता है। जैसे आप केंद्र सरकार में एसएससी का एग्ज़ाम होता है, एसएससी सीजीएल का एग्ज़ाम होता है, परीक्षा तो एक ही होती है, लेकिन जिसको ज़्यादा नंबर होते हैं उसे गृह मंत्रालय जैसे अच्छे विभाग मिलते हैं, इनकम टैक्स ऑफिसर भी वो बन सकता है, अच्छे अच्छे विभाग में जाता है। जिसके कम नंबर होते हैं वो कम अच्छे विभाग में जाता है, उसकी पे ग्रेड भी थोड़ा सा कम होती है। तो इस आयोग में भी ऐसा ही हो सकता है। ऐसा हम अभी ये नहीं कह रहे हैं कि ऐसा ही होगा, ऐसा ही हो सकता है कि हो सकता है आपका पेपर जैसे कि अभी SuperTET है, SuperTET की तरह आपका एक पेपर कराया जाए, 150 नंबरों का पेपर कराया जाए। अब अगर आपके ज़्यादा नंबर आ जाते हैं इसमें तो आपको हो सकता है कक्षा बारह का टीचर बनाया जाए, पेपर एक होगा, अच्छे नंबर होते हैं तो कक्षा बारह का टीचर बना दिया जाए, और कम नंबर होंगे तो कक्षा दस का टीचर बना दिया जाए, यानी कि जिसको हम लोग TGT के नाम से जानते हैं, और कक्षा बारह जिसको हम लोग पीजीटी के नाम से जानते हैं। और अगर आपके थोड़ा कम नंबर हैं तो आपको जूनियर जो कि कक्षा छः से लेकर आठ तक होता है उसका टीचर बना दिया जाए, और कम नंबर है तो आपको जो प्राइमरी होता है कक्षा एक से पाँच तक उसका टीचर बना दिया जाए। तो ये भी हो सकता है कि कक्षा एक से कक्षा बारह तक एक ही परीक्षा हो, उसमें जिसके ज़्यादा नंबर होंगे वो ऊपर जाएगा यानी उच्च क्लासों को लेगा, जिसके कम नंबर होंगे वो निम्न क्लास यानी कि बेसिक का टीचर बनेगा, प्राइमरी का टीचर बनेगा। तो ऐसा भी हो सकता है। और जैसे हमारी पहले व्यवस्था थी कि TGT का अलग पेपर होगा, पीजीटी का पेपर अलग होगा, एलटी का पेपर अलग होगा, और आपके जो SuperTET का पेपर होता है उसका पेपर अलग होगा, तो यह भी हो सकता है। तो आगे क्या होगा ये तो बात की बात है, ये आयोग क्या नियम लगाता है ये तो बात की बातें हैं, लेकिन ये आयोग बन गया है तो अब ये आयोग कैसे काम करेगा ये हमारे आने वाले भविष्य पर निर्भर करता है। लेकिन यदि आप SuperTET की तैयारी कर रहे हैं तो भैया सिलेबस चेंज होने वाला नहीं है, सिलेबस आपका वही रहेगा, तो अपनी तैयारी को आप बनाए रखिए। ये बहुत बड़ी खुशखबरी है आप सभी लोगों के लिए कि आप लोग दर दर एक एक आयोग के इधर उधर भटकते रहते थे, अब आपको ऐसा कुछ नहीं करना है, एक ही आयोग आपके लिए काम करेगा, तो आपको फॉर्म भरने में, तैयारी करने में बहुत ज़्यादा आसानी रहेगी। तो इसके बारे में आपका क्या विचार है, आप क्या सोचते हैं कि भविष्य में क्या हो सकता है, ठीक है, ये आयोग किस प्रकार से निर्णय लेगा, उन सब चीज़ों के बारे में आपकी क्या राय है उसको कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। चलिए मिलते हैं हम लोग अपने अगले किसी वीडियो लेक्चर में। आप सभी लोगों को वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।